नमस्कार, मैं हूँ आरती और आप देख रहे हैं Aaj Tak 24 News. आइए रुक करते हैं खबरों की ओर।
ताल नसरीन फैयाज़ अहमद ने इंदौर में निकाय चुनाव का बिगुल बज चुका है। वहीं पर टिकट को लेकर भी दोनों पार्टियों में घमासान मचा और खजराना में भी अच्छा खासा माहौल देखने को मिला है। महिला वार्ड घोषित होने के बाद दोनों ही पार्टियों के नेता अपनी पत्नियों को इस चुनावी समर में उतारने में लगे हुए हैं। घर को संभालने वाली महिलाएँ वार्ड को सुधारने की बात कर रही हैं। आइए लिए चलते हैं वार्ड 38 से नसरीन फैयाज़ अहमद के पास। Aaj Tak News 24 के सिटी चीफ जाहिद खान से बात।
इंदौर शहर का वो इलाका जिसे हम वो पूरा इंदौर शहर वादी नूर खजराना के नाम से जानता है। यहाँ हर घर में एक नेता है, तो यहाँ हर घर में नेतागिरी है, मगर इस वादी नूर में एक ऐसी ख़वातीन जिसने अब अब समारी समरी कूद चुकी हैं चुनावी समर में, जिन्होंने तमाम ज़िंदगी अपने घर को संवारा और किचन को संवारा। अब इनका कहना है अब मैं इस वार्ड को संवारूंगी और मेरे वार्ड को नंबर वन बनाने का बीड़ा उठाया है। बीजेपी से इन्होंने दावेदारी की बात की है कि क्या आने वाले समय में बीजेपी इन्हें टिकट देती है, जिनका नाम है नसरीन फयाज़ अहमद। हम सीधे तौर पर बात करते हैं नसरीन जी से कि नसरीन जी, आने वाले चुनाव अब जो शुरू हो चुके हैं, जब बिगुल बज चुका है, तो नसरीन जी आपका कैरेक्टर क्या होगा और आने वाले वक्त में आपके पति के साथ आप कैसे संघर्ष करेंगी? आप कौन से वार्ड से
अस्सलाम वालेकुम, मैं नसरीन अहमद, नसरीन फैयाज़ अहमद, मैं खजराना क्षेत्र वार्ड क्रमांक अड़तीस से चुनाव लड़ना चाहती हूँ और मैं अपने अपने खजराना क्षेत्र में विकास करना चाहती हूँ और आगे आप जो
हाँ हाँ आगे जो भी विकास होंगे हम बीजेपी को
जो भी विकास होंगे हम इंशाअल्लाह सब पूरे करेंगे।
देखने में आया है आपके पति अब चुनावी आपको भेजा है, आप जहाँ तक अभी तक घर संभाला है, वार्ड को संभालने की ताकत आपके पास कैसे आएगी? क्या आपके खामीन आपके साथ कंधा कंधा मिला के लड़ेंगे?
जी इंशाअल्लाह हम दोनों मेहनत करेंगे और इंशाअल्लाह मुझे यहाँ पर लेडीज़ हैं बहुत अच्छे तरीके से जानती हैं और मेरे अच्छी मुलाकात सबसे है मेरी यहाँ पर खजराने में और इंशाअल्लाह ताला मैं पूरी कोशिश करूँगी कि यहाँ पर अच्छे से अच्छा काम होना होने होने जाए।
हम दोनों में।
जिस लेडी ने घर में ही अपना हिसाब रखा, घर में ही संभाला, अब इन्होंने हाथ में एक लगाम निकाल चुकी हैं तलवार लेके कि अब इंदौर शहर के इस खजराना को मैं कुछ ना कुछ एक नया रूप देना चाहती हूँ, नए ख्याल पेश करता हूँ। और जिन्होंने तमाम ज़िंदगी अपना घर संभाला, हमसे बात करने में थोड़ी सी इनको दिक्कत हो रही है। हम सीधे बात करते हैं फयाज़ अहमद साहब से। तो फयाज़ अहमद साहब, तमाम ज़िंदगी आपने अपनी बीवी को अपने घर में रखा, मैदान में उतार दिया। आने वाले वक्त में यहाँ के वार्ड की क्या कमियाँ हैं और आप पे बहुत सारे इल्ज़ाम हैं। अगला हमारा पहला सवाल ये होगा कि आपकी पत्नी को उतारा है तो इस वार्ड में क्या कौन से काम है?
यहाँ पर विकास के बहुत सारे काम हैं जो पहले किसी भी नेताओं ने नहीं किए हैं। सिर्फ यहाँ पर ही लोगों को लूटा गया है, आपस में ही कराया गया है। सेंट्रल से या राज्य सरकार से कभी कोई मदद नहीं ली है। यहाँ पर बहुत बेहाल है, हर चीज़ बेहाल है, रोड वोड हर चीज़। मैं चाहता हूँ जैसे इंदौर
कार्य पूरे नहीं हुए। अगर आपकी पत्नी चुनाव में बीजेपी से टिकट मिला है, मिलता है, तो आपकी प्राथमिकता होगी इस वार्ड में क्या बनवाना चाहेंगे आप?
हॉस्पिटल बनवाना चाहेंगे, सरकारी हॉस्पिटल बनवाने की एक तो होगी, और बहुत सी चीज़ें यहाँ पर जो कमी है, पानी की कमी है, बहुत सारी चीज़ों की कमी है, कमेटी हॉल की कमी है, शादी कमेटी हॉल की कमी है, रोडों की कमी है, बहुत सी चीज़ों की कमी है जो विकास के लिए अभी बहुत ज़रूरी है।
फयाज़ भैया के इस परिवार पे एक इल्ज़ाम लगता है कि ये गुंडे हैं, ये सीज़र हैं, गरीबों का हक छीनते हैं, गरीबों को काम से उनकी गाड़ियाँ खींच लाते हैं, आप इस एरिया के गुंडे कहलाते हैं, ये इल्ज़ाम लगते हैं। आपका क्या कहना है?
ये तो सब झूठ बातें हैं। और गुंडा हूँ तो साहब मेरा ये पासपोर्ट ऐसे ही थोड़ी बन गया है। ये देखिए आप, मेरा पासपोर्ट है, है ना। मेरा गुंडा होता तो मेरा पासपोर्ट नहीं बनता। ये तो लोगों को क्या है कि मैं समाज सेवा करता हूँ तो कुछ लोग उंगलियाँ उठाते हैं, और समाज सेवा करना कोई गुनाह नहीं करता हूँ मैं किसी के साथ। तो ये आप समझ सकते हैं, आप देख सकते हैं मेरे सब कुछ।
फयाज़ भाई ने अपना पासपोर्ट दिखाया, इससे साफ तौर पर साबित होता है कि ये अगर नेशनलिटी और पासपोर्ट जो होता है, ये ऐसा डॉक्यूमेंट्स होता है जिससे यकीनन कहीं ना कहीं ये दिखता है कि कहीं इनकी कॉलर सफ़ेद है। मगर फयाज़ भाई से मेरा सवाल होगा, बीजेपी में एक तरफ कुछ प्रवक्ताओं ने जो अल्फाज पैगंबर इस्लाम के ख़िलाफ़ बोले हैं, बीजेपी के वजह से मुस्लिम अब आहत हो चुका है, मुस्लिम बहुत परेशान नज़र आता है और मुस्लिमों ने अब बीजेपी से बायकाट कर रहे हैं। ऐसी हालत में आप पत्नी को कैसे जीता पाओगे?
मेरी पार्टी ने कोई गलत बात नहीं करी है। जिस औरत ने गलत बात करी थी उसको पार्टी ने निकाल दिया गया है। और हम तो नबी वाले लोग हैं, नबी के ही पीछे चलने वाले लोग हैं हम लोग। हाँ, सरकार दो आलम के ही पीछे चलने वाले लोग हैं, उन्हीं के पीछे चलने वाले लोग हैं। तो हमारी पार्टी ने उनके लिए गलत शब्द नहीं निकाले, और जिन्होंने निकाले थे उसको ये निष्कासित और निकाल दिया गया है पार्टी से।
बीजेपी से काफ़ी लोग नाराज़ हैं, बीजेपी से मुस्लिम समाज ज़्यादा नाराज़ है। ऐसी हालत में आप अपनी पत्नी के साथ जब इस वादी नूर में दोबारा दोबारा जाओगे, जब आपसे सवाल होगा उस वक्त आपके चेहरा और आपकी ज़बान क्या बोलेगी?
बस यही बोलेगी कि विकास के लिए हम आए हैं आपके पास में, सेवा करने आए हैं बस आप।
विकास तो अपनी जगह है, विकास तो होगा, ख़ासकर पैगंबर इस्लाम से बढ़कर क्या दुनिया में है। इस मालिक और उस आसमान की भी सब कुछ ज़िम्मेदारी है। और ऐसे टाइम पर और अब ऐसा माहौल में आपकी पत्नी को आपने कहा टिकट की ज़िम्मेदारी मिलने वाली है, क्या श्योरिटी है कि आपकी पत्नी को बीजेपी से टिकट मिलेगा?
ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मैंने काम किया है यहाँ पर, समाज सेवा बहुत की है और पंद्रह सोलह साल से मैं बीजेपी में ही हूँ। हमारे क्षेत्र के जो
आपकी पत्नी को बीजेपी से टिकट मिलेगा?
ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मैंने काम किया है यहाँ पर, समाज सेवा बहुत की है और पंद्रह सोलह साल से मैं बीजेपी में ही हूँ। हमारे क्षेत्र के जो विधायक साहब हैं उनसे आप पूछ सकते हैं कि मैं समाज सेवा कितनी अच्छी करता हूँ।
फयाज भाई, एक अजीब एक घराने में एक घर नीचे कांग्रेसी का है, एक घर ऊपर बीजेपी का है। अगर आपको बीजेपी का टिकट मिलता है तो क्या आपके भाई कांग्रेस से बगावत करके आपके फेवर में जाएंगे?
नहीं नहीं साहब, उनका जो है वो उनका अलग है, मेरा जो है मेरा अलग है। मेरे को कांग्रेस से कोई मतलब नहीं, मैं बीजेपी में हूँ, बीजेपी की सेवा करूँगा साहब।
कहते हैं कि बाजू दो होते हैं, एक बाजू कट जाए तो आदमी मोहताज हो जाता है। क्या आपके भाई यकीनन क्या आपका साथ देंगे या नहीं?
मुझे कोई ज़रूरत नहीं है साहब किसी के साथ की, मेरे साथ अल्लाह है और मेरी यहाँ की पब्लिक है, अवाम है और मेरे साथ में है सब अवाम जुड़ के काम करेगी साहब।
चलिए, इन्होंने बड़ी बेबाकी से जवाब के सवालों के जवाब दिए और साथ ही साथ ये कहा कि मैं जो भी बीजेपी से नाराज़ हैं, इनका यह कहना है जिसने बोला है उसकी उसको उसको सज़ा मिली है। हम बीजेपी के साथ काम करेंगे और साथ ही साथ इस इस इलाके में विकास की गंगा बहाएंगे। आने वाला वक्त अब तय करता है कि ऊँट की किस करवट बैठेगा और फयाज़ गुड्डू जो फयाज़ अहमद जो है, इनकी पत्नी आने वाले वक्त में जब तमाम ज़िंदगी इन्होंने घर को संवारा, अब वार्ड को कैसे संवारेंगी ये वक्त तय करेगा। कैमरामैन शाहनवाज खान के साथ जाहिद।
प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।